साथियों, मैं यहां आने के लिए रास्ते में था तो पता चला कि बहन जी ने पश्चिम बंगाल को लेकर मुझ पर निशाना साधा है, चुनाव आयोग को भी आड़े हाथों लिया है। मैं तो सोच रहा था कि जिस तरह ममता दीदी वहां पर यूपी, बिहार, पूर्वांचल के लोगों पर निशाना साध रही है, उन्हें बाहरी बताकर अपनी राजनीति कर रही है। बहन मायावती इस पर ममता दीदी को जरूर कुछ खरी खोटी सुनाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि उनको आपकी चिंता नहीं है, उनको तो कुर्सी का खेल खेलना है। साथियों, यहां यूपी में सभा के बाद मैं आज फिर एक बार बंगाल जाने वाला हूं। बंगाल की मुख्यमंत्री, लोकतंत्र के द्वारा चुनी हुई मुख्यमंत्री, भारत के बंधारण, भारत के लोकतंत्र, 130 करोड़ देशवासियों के आशीर्वाद से मोदी जो प्रधानमंत्री चुना गया है, उसको बंगाल की मुख्यमंत्री अपना प्रधानमंत्री नहीं मानती है। वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को तो प्रधानमंत्री मानती है, लेकिन हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री नहीं मानती है। और भाइयों बहनों, आज जब मैं बंगाल जा रहा हूं तो देशवासियों को याद दिलाता हूं। मुझे याद है कुछ महीना पहले जब पश्चिमी मिदनापुर में मेरी रैली थी तो किस तरह की अराजकता वहां के TMC द्वारा फैलाई गई थी। इसके बाद बंगाल में ठाकुर नगर में मेरी सभा थी तो ये हालत कर दी गई थी कि मुझे अपना संबोधन बीच में छोड़कर मंच से हट जाना पड़ा था। कुछ दिन पहले कुंच बिहार में मेरी रैली के लिए जहां मंच बनना था वहीं पर दीदी ने अपनी पार्टी का बड़ा सा मंच बनवा दिया था।
ये सब सत्ता के नशे में लोकतंत्र विरोधी मानसिकता में दीदी आप करती रही हो। दीदी का रवैया तो मैं बहुत दिन से देख रहा हूं, अब पूरा देश भी देख रहा है। आज शाम को Kolkata में दमदम में भी मेरी रैली है। देखते हैं दीदी ये रैली होने देती है या नहीं। उसका चले तो वहां हमारे हेलीकॉप्टर को उतरने भी नहीं देगी। साथियों, TMC के गुंडों की यह दादागिरी परसों रात भी देखने को मिली। परसों Kolkata में भाई अमित शाह के रोड शो के दौरान TMC के गुंडों ने Ishwarchandra Vidyasagar की मूर्ति को तोड़ दिया। ऐसा करने वालों को कठोर से कठोर सजा दी जानी चाहिए। वहीं मैं ये भी कहना चाहूंगा कि Ishwarchandra Vidyasagar जी के विजन के लिए समर्पित हमारी सरकार उसी जगह पर पंच धातु की एक भव्य मूर्ति की स्थापना करेगी और TMC के गुंडों को जवाब देंगी। Ishwarchandra Vidyasagar मात्र बंगाल की नहीं बल्कि भारत की महान विभूति है। वो महान समाज सुधारक, शिक्षा शास्त्री नहीं बल्कि गरीबों और दलितों के संरक्षक भी थे। महिलाओं के अधिकारों के लिए उन्होंने उस दौर में आवाज उठाई थी। उन्होंने मानवता की सेवा के लिए जो किया है उसके हम सभी ऋणी हैं। हमारी सरकार देश की ऐसी ही विभूतियों की प्रेरणा से देश को नई ऊंचाई पर ले जाने का काम कर रही है। भाजपा सरकार के तो मूल में बंगाल की सांस्कृतिक भक्ति है। वेद से विवेकानंद तक और नेताजी सुभाष चंद्र बोस से लेकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी तक हमारे चिंतन मनन को बंगाल की ऊर्जा ने ही प्रभावित किया है।